नमस्कार किसान भाइयों, आज बात करेंगे लहसुन की उन्नत किस्मों के बारे में, लेकिन उसके पहले हमारे चैनल Ji kisan को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। लहसुन एक ऐसी फसल है जिसकी खेती कर किसानों को अधिक पैदावार मिलती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि किस्मों का सही चुनाव न होने के कारण किसानों को फसल से अच्छा उत्पादन नहीं मिल पाता है और इसके साथ ही उनकी मेहनत पर पानी फिर जाता है। तो चलिए जानते हैं लहसुन की उन्नत किस्मों के बारे में जिसकी खेती कर किसान भाई अधिक लाभ कमा सकते हैं। यमुना सफेद एक जी एक, Yamuna white one G one. लहसुन की यह किस्म 150 से 160 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस किस्म से 150 से 160 क्विंटल प्रति हेक्टेयर पैदावार प्राप्त होती है। किसान इस किस्म की खेती कर अधिक पैदावार प्राप्त कर। यमुना सफेद दो जी पचास, Yamuna white two G fifty. लहसुन की यह किस्म एक सौ पैंसठ से 170 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस किस्म से 130 से 140 क्विंटल प्रति हेक्टेयर पैदावार प्राप्त होती है। यह किस्म का शल्क कंद ठोस, त्वचा सफेद, गुदा क्रीम रंग की होता है। यमुना सफेद तीन जी दो सौ बयासी, Yamuna white three G two hundred eighty two. लहसुन की यह किस्म 140 से 150 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस किस्म से 130 से 140 क्विंटल प्रति हेक्टेयर पैदावार प्राप्त होती है। इस किस्म के शल्क कंद बड़े आकार का होते हैं एवं त्वचा सफेद और गुदा क्रीम रंग का होता। यमुना सफेद चार जी तीन सौ तेईस, Yamuna white four G three hundred twenty three. लहसुन की यह किस्म एक सौ पैंसठ से 175 दिन में पककर तैयार हो जाती है। इस किस्म से 200 से 250 क्विंटल प्रति हेक्टेयर पैदावार प्राप्त होती है। इस किस्म का शल्क कंद बड़े आकार के होते हैं एवं त्वचा सफेद गुदा क्रीम रंग का होता है। इस किस्म की सबसे बड़ी खासियत यह है कि इस किस्म का निर्यात के लिए काफी अच्छी मानी जाती।